Hello all the aspirants, इस वीडियो में बात करेंगे कि result आने के बात कौन-कौन से processes बसते हैं, साथ ही साथ एक LS और GRF के certificates कैसे दिखाई देते हैं, और उनके अंदर क्या-क्या information mentioned है, उसके बारे में discuss करेंगे. जितने भी बच्चों ने इस बार GRF में LS या GRF qualify किया है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखीगा, आपके लिए at the end of the वीडियो में कुछ है. आएए, शुरू करते हैं. सबसे पहले तो, अगर आप LS qualify करते हैं, या आपने GRF plus LS दोनों ही qualify किया है, तो आपको LS का एक ऐसा certificate मिलेगा. This is for the lecture sir. अब इसमें एक point लिखा गया है, कि अगर आप college ongoing student है, तो आपका LS certificate तब valid होगा, जब आप masters pass out कर लेंगे. ये point यहाँ पर mention करी गई है, वैसे LS की at the end date validity गी बात करूँ, तो lifetime valid होता है ये, इसमें कोई end date नहीं होती है. और इस तरीके से आपको certificate मिलेगा, यहाँ आपकी photograph होगी, यहाँ बार code होगा, नाम लिखा होगा, और यह आपको website से ही download कर लेना होता है, और आपको website पर link आ जाएगा, ठीक है? कब आएगा इस बार के exam के लिए, अभी वीडियो में आगे बताऊँगा. Next, अगर आपने GRF qualify किया है, तो आपके पास इस तरीके का certificate आएगा, और इसमें आपके सारे informations रहेंगे, बार code, photograph, role number, अब इसमें क्या mention किया गया है? You have qualified for junior research fellowship and eligibility for assistant professor in December 2013. और test का नाम दिया गया है. अब इसमें एक और important बात, चुकि जिस भी candidate का ये certificate मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये belongs to OBC category, तो OBC category के अंदर जो tenure रखा गया है, कि कब तक आप इसके लिए eligible रहते हैं, कब तक आप PhD जॉइन कर सकते हैं, तो इन्होंने mention किया है, तीन साल के अंदर अंदर अगर आप PhD जॉइन करते हैं, तब आप कुछ type in दिया जाएगा, वरना तीन साल के बाद इस ज्यारे सर्टिफिकेट की validity खतम हो जाएगी, और आपको फिर से एक बार net निकालना होगा, अगर आप भी जानना चाहते हैं, कि आपकी category में कब तक valid होगा, तो नीचे comments में बताइएगा, इसके उपर हम इस separate video भी बनाएगे, Now, moving ahead, कब इस बार की क्या date expected हो सकती है, देखिए अगर हम लोग December 2030 की बात करें, तो e-certificate आया था लगबाद 10th of May को, और अगर हम June 2030 की बात करें, तो आया था 13th October को, इस बार भी October के मन्त में आ जाता, लेकिन अभी तो cutoff ही 15th October को आई है, तो चार महीने का gap इन्होंने हर बार रखा है, तो first week of December या December के second week तक, इस बार की e-certificates आ जाएगे, अब इस बार अगर हमने जारेफ क्वालिफाई किया है, या LS भी क्वालिफाई किया है, तब भी आप PhD के लिए eligible हैं, आप result awaited वाली category के अंदर form fill up कर दीजे, interview दे दीजे और वहाँ पर अपने scorecard को ये upload कर दीजेगा, अगर form fill up में ऐसा मांगता है, और कहा कहा के online PhD admissions चल रहे हैं, तो इस वीडियो को detail में देखिए, अगर आपने सिर्फ LS क्वालिफाई किया है, तब भी आप PhD, IITs और आईजर सिख कर सकते हैं, इस वीडियो को आप इसी channel के वीडियो की list में मिल जाएगा आपको, ठीक है, वहाँ से देख सकते हैं, Now, coming ahead, अगर आप लोगों ने IFS की मदद से अपने result को इस बार हासिल किया है, तो अपना result हमारे साथ share करिए, क्योंकि कुछ important चीज़े हैं, जो मैं आज आपके सामने रखूँगा, IFS एक community frame कर रहा है, अब इसके बारे में भी डिसकस करूँगा कि result आपको share कैसे करना है, पहले मैं इस alumni network और इस community के बारे में बताते हैं, कोई भी बच्चा जो इस alumni network का part होगा, उसे अपने senior से interact करने का मौका मिलेगा, जैसे मान लीजे आप PhD करना चाहते हैं, अब किसी IIT Delhi की lab में आपको पता करना है, वहाँ से किसी senior से आपको contact करना है, तो इस alumni network के थूप कर सकते हैं, आप IFS में ही as a teacher आना चाहते हैं, तब भी आपको यहाँ पर first preference दी चाहेगी, आप IFS से कोई और course buy करते हैं, उस पे भी आपको extra offers होगी, तो ऐसे बहुत सारी features आपको इस alumni network के मिलेंगे, तो अगर आपने result इस पर आपका आया है, तो आप हमारे सारी result शेयर करिए, इस alumni section का part बनिये, अब result शेयर करना कैसे आपको, तो सबसे पहले नीचे description में दिये गए link पर click करिए, आपके सामने कैसा web page आएगा, उस web page पे आप अपने आपको register करिए, mobile number, OTP डालने के बाद, यहाँ पर आपके सामने कुछ details मांगी जाएंगे, जैसे first name, last name, आपकी email address, mobile number और क्या category रही आपकी, इसके बाद next section में आप अपना exam का नाम, अपने exam का stream, qualify year, और फिर अपनी rank डालके, आप इसको upload कर सकते हैं, scorecard है, प्लस passport size photograph अपनी एक ज़रूर upload करें, ताकि अगर आपका result हमारे तक नहीं पहुचा है, तो हम उसको share कर सकें, I wish कि आप लोगों ने इस बार exam में अच्छा perform किया था, नहीं किया तब भी कोई बार नहीं, दो ही महीने में फिर से net exam होने वाला है, अपनी तयारी को जोरो शोरो से जारू रखे, और जिन भी बच्चों का result आया है, वो सबसे पहले result शेयर करेंगे, Thank you so much, और आपको कोई information चाहिए, नीचे comment ने बताईएगा उसके उपर इस separate video, ज़रूर आएगी, आप लोग video देखते तो हैं, लेकिन like नहीं करते, comment नहीं करते, एक बिल्कुल गलत करते हैं, Thank you so much, मिलते किस और वीडियो में, I'll be learning.